नमस्कार, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। किसी भी ढक्कनदार बर्तन को डिब्बा कहते हैं। किसी भी धातु जैसे लोहे, पीतल, एल्यूमीनियम, टीन या प्लास्टिक से बने गहरे व ढक्कन वाले पात्र या आधान को डिब्बा कहते हैं। रेलगाड़ी के इंजन से जुड़ने वाले आठ पहियों वाले घटक या बोगी को भी डिब्बा कहा जाता है। इस शब्द को अक्सर लोग डब्बा कहकर इस शब्द का गलत उच्चारण करते हैं, परंतु ये इसका शुद्ध उच्चारण नहीं है। इसका सही उच्चारण है डिब्बा, डब्बा नहीं। यदि इस शब्द को वाक्य में प्रयोग करना हो तो कहा जा सकता है, दालें रखने के लिए मैंने बाजार से छह डिब्बे खरीदे, या रेलगाड़ी के प्रत्येक डिब्बे में बहुत भीड़ थी। तो आइंदा इस शब्द का सही उच्चारण डिब्बा कहकर करें, डब्बा ना कहें। यदि आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे भावी वीडियोस की नोटिफिकेशंस प्राप्त करने के लिए बेल आइकॉन को दबाएं व इस वीडियो को लाइक व शेयर करें। धन्यवाद।